तो जैसे कि आप नुख जानते हैं कि कल आपका एक ओफिचियल एक नोटिस है जो वाइरल हो रहा है सबसे ज्यादा और उसको लेकर बच्चे बहुत ज्यादा प्रेशान है क्या है सबस्क्रां करा रात में चर्चा हो रही थी जाए मातलों ने वीडियो बनाया था हम लोगों ने भी बना के बताया कि यह सबसे पहली बात है कि यह जो नौटिफिकेशन है जो सर्पलड़ जारी को है यह बीस हजार की जो बात चल गहीं इसमें कितनी हद तक सचाही है यह क्या है अखिर का देखिए सबसे पहले तो सब बात यह है कि आपको याद होगा कि बारतारिक से एक्जाम डेट ऑफिसल बाद में आई थी हमें पहले ही पता चलिया थे कि ऑफिशल यह डेट एनांस होने वाली है बारतारिक को उसी तरीके से जो यह नोटिस है यह ओफिश यह ओफिशल यह आने में थोड़ा एक दो दिल लग सकता है दूसरी बात यह है कि आपकी आंसर की जब तक नहीं आएगी जब तक डोक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कोल भी नहीं आएगी सबसे इंपोर्टेंट बात यह है कि अगर कोई बच्चा यह सोसरा हो कि डोक् की आसपास आपको डुक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको वी आजएगी अब दूसरी बात आती है कि इस सब्सक्राइब को पूछ नहीं और इस बात को भी सुनना यह इस बात को बिस हजारी लिस्ट क्यों उन्होंने जारी की इस बात को भी सुनना लिस्ट क्यों मैं आपको बताना चाहूंगा 3300 वेकेंसी आपकी 2016 में आई थी है उसमें DVPST के लिए अगर मैं बात करूँ तो चार बुना बच्चे बिलाए गए तो लगबद 11,5-11,000 के आसपास बच्चे उसमें थे और अब बात करें वेकेंसी है 9,500 के आसपास और बच्चे बिलाए ग सबचि विए के आज़ाओ ऐसमया को क्योंकि इस भरती को कम से कम समय में वो कंप्लीट करना चाहते हैं कि इसमें ज्यादा समय न लगवे ज्यादा बच्चे बुलाए जाए गैगे तो ज्यादा समय लगेगा तो भरती बार समय ciao पॉजने का चांज है जो यह नहीं च вещи और स संख्या तम होगी जिसका मतलब है कि कटोग उपर जाएगी और इसमें क्या चीज है जो बच्छे मतलब हमने अपनी तरफ से भी कटोग बताई थे कि इतनी कटोग जा सकी उसके बाद में फिर कुछ डेटर भी आया कि 140-50 वाले बच्चे बहु जा रहे तो सरीए कटोग उपर मतलब सीधा सा है कि भर्ती बोड ने अपनी मेरिट पहले से रही सेट कर ली है कि हमें इतने कटोग रखनी चाहिए और इससे उपर के जो बच्चे है एकड़ वही वाले बच्चे बलाने चाहिए अब जो बच्चे कम नंबर लाए थे जैसे 110 वाले OBC वाले लाए थे 105 OBC व में होगा DVPST के लिए हम इसमें कंफर्म नहीं कह सकते है एकड़ी 110 ने अपनी कंफर्म कह सकते है क्योंकि यह रियल डेटा मैंने पहले भी बोला है जब तक वह वाला डेटा ही पता चलेगा कि 140-150 वाले बच्चे कितने हैं 160 वाले कितने बच्चे हैं अगर वो डेटा हमारे कटोफ सेट कर लिए है अब वो बच्चा जो कॉंपीट कर सकता था रणिंग में और डोक्यमेंट वेरिफिकेशन में जिसके कम नंबर के रखने से ज़्यादा नंबर वाले को अब वो चांस कहीं न कहीं वो खतम कर लिया वह चार है कि 20,000 बच्चे बिलाए जाए जाए और या फिर ऐसा भी हो सकता है पिछली वाली भर्ती के साथ समायों चीफ तर देखो ऐसा मैंने देखा है कहीं बार खेर वो बात अलग है नहीं होगी वो सही होना चाहिए क्योंकि जो बच्चे अभी मेहनत किये हैं उनका नंबर पहले आना चाहिए बाकी अगर सेक्सनल होता है और जिसके नंबर 16.17 के असपास है वो बच्चा फैल हो जाएगा लिखे ले लो आज ही बता रहा हूं 2016.17 में ऐसा ही होता है जो मैं कहूंगा basic किस question ठीखते है जिसके वो सेक्सनल नॉर्मलाइजेशन की वज़े से फैल होता लेकिन यह सेक्सनल नॉर नॉर्मलाइजेशन के बारे में बता पाएंगे कि जो भर्ती बोर्ड चारिए जो सेक्सनल नॉर्मलाइजेशन वो होना चाहिए कि और वोल पर नॉर्मलाइजेशन होना चाहिए सेक्सनल नॉर्मलाइजेशन तभी हंटेगा जब ओडर आएगा तो नॉर्मलाइजेशन के कि कटाफ के वारे में क्या आप अकत्र कुछतें ना कि 110 वाले 150 वाले इक हैं कि कुछ अभी नहीं बोला जा सकते लेकिन इतना जरूर जैसा की सबने बताया कि कि इतना जरूर है कि cut-off पहले कि अपिक्षा, cut-off में बढ़ोत्री होगी। जी कहिता है। पक्की बात पता नहीं, क्योंकि पता नहीं, 130 से उपर कितने हैं, यह भी पता नहीं 120 से उपर कितने हैं, लेकिन इतना जरूर है कि cut-off जादा जाएगा। Ś्ञ यह और भी बाते नहीं एक सो दस वाल एक सो बीस के आस पास चले जाए ना कि मॉक्स बढ़ सकते हैं तो कुछ भी कहना अभी इतना ज्यादा पॉसिबल तो नहीं है कि नॉर्मलाइजेशन से क्या फाइजा किसको होने वाला है बट वही है नॉर्मलाइजेशन के बारे में जैसे मैंने बता है कि अभी ओडर है तो उसके उपर ही डिपेंड करेगा बाकि 20,000 बच्चों को जो बलाया है उनके लिए all the best है जो बच्चे मेहनत कर रहे थे अगर मादो इसमें बच्चा कम हो जाता है आदे से जादा बच्चे से बाहर निकल जाते है रणिंग में माल लीजिए और फिर डोक्यूमेंट वेरिफिकिसन में माल लीजिए तो फिर एक सेकंड लिस्ट जारी हो सकती है आयोप ने कुछ पियर नहीं करा है और जैसा नहीं कि कुछ अपने मंद से बना कि बोलना चाहिए मेरे ख्याल से नहीं बागी तो सपच्व रहे और आगे की तहियारी करते रहे है कि मैं आपसे यही घुजाणी करूंगा कि आगे की तहियार करते रहे है, एक्जाम में ऐससे नहीं की दिर्शयम मेच है था सबसे बड़ा एक्जाम का नाम है, फिर CHSL बहुत बड़ा एक्जाम है, CGL तो बहुत बड़ा इसलिए है, क्योंकि मुख्य परिक्षा में Maths का बहुत व्यापत रोल है, साथ CPU का बहुत बड़ा रोल है, CPU हो गया, CGL हो गया, CHSL, MTS और Steno, Steno जो आप जानते हैं, MTS, Steno बहुत जादा स्टुडेंटे जो तैयारी कर दे, खासपर पर CHSL, PLUS 2 लेवल की परिक्षा हो, SSC तो ही है, बाकी उत्तर प्रदेश में लेखपाल की परिक्षा हो, UP Constable की परिक्षा हो, अन्य राजियों से संबधित कोई भी परिक्षा हो, जिसमें गडित का बहुत बड़ा रोल हो, तो गड आप दिस्क्रिप्षिन में लिंक दीगें और सुपीब करके आप जाग सकते, तो मेरे ख्याल से आपको दिर्श्य लेट के जोइन करना चाहिए, हमारे ख्याल से भी जोइन करना चाहिए, बात ये आपसे बुलागाते हो थी, THANK YOU SO MUCH, JAY!